मेनका, उर्वशी या रंभा, ये सब स्वर्ग की अप्सराएं हैं। आप सोचती होंगी कि अप्सरा कितनी सुंदर होती होंगी। आपका सोचना सही भी है। अप्सरा को देखते ही रह जाएंगे, लेकिन अप्सरा सुंदर बनी कैसी, ये आपने कभी सोचा है? अगर नहीं सोचा तो आज सोचिए। आज आपको वो तरीका बताया जाएगा जिससे आप अप्सरा जैसी सुंदर बन जाएंगी। आपको अप्सरा जैसी सुंदर बनाने वाली साधना और मंत्र भी बताऊंगी और आज कच्चे लहसुन का अचूक उपाय भी बताऊंगी। आपका धन से जुड़ा संकट दूर हो जाएगा। शो में सबसे पहले आइए, आपको आज का पहला महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल क्या है ध्यान से सुनिए। क्या बार बार कर्जा हो जाता है? ऐसे में क्या करें? गुलाब के फूल लें, ध्यान रहे कि इनकी पंखड़ी टूटी हुई ना हो। उसके बाद सवा मीटर सफ़ेद कपड़ा सामने बिछाइए। गुलाब के चार फूलों को चार कॉर्नर्स पे बांध दें। पांचवें फूल को बीच में डालकर गांठ लगा दें। इसे किसी भी पानी वाली जगह के पास छोड़ दें। देखिए, कर्जे से मुक्ति के कोई ना कोई रास्ते निकल आएंगे और नया कर्जा भी नहीं चढ़ेगा। पहले आपको सुंदर बनाने वाली रंभा साधना के बारे में बता देती हूँ। अप्सरा रंभा का नाम तो आपने सुना ही होगा, है ना? स्वर्ग लोक में रंभा जैसी सुंदरी दूसरी नहीं, और रंभा जैसा बनने वाली एक साधना भी है जिसकी जानकारी बहुत से लोगों को नहीं होती। अगर आप सुंदर होना चाहती हैं तो रंभा साधना का तरीका सीख लीजिए। सबसे पहले रंभा अप्सरा साधना की सामग्री नोट कर लीजिए। रंभा यंत्र, अप्सरा माला, गुलाब के फूल और अगरबत्ती, गुलाबी रंग का कपड़ा, दीपक, आसन जिस पर पीला वस्त्र बिछा हो, लकड़ी की चौकी, अक्षत यानी कि बिना टूटे चावल, सौंदर्य गुटका, साफल्य मुद्रिका, इत्र, स्टील की प्लेट, मुद्रिका, दो फूलों की माला। सामान नोट कर लिया। अब रंभा साधना का सही तरीका और दिन भी जान लीजिए। आपको पूर्णिमा की रात ये साधना करनी है। अगर पूर्णिमा की रात तक इंतज़ार नहीं कर सकते तो शुक्रवार की रात को करें। मान्यता है कि ये साधना करने से अप्सरा जैसी खूबसूरती खुद चलकर आपके पास आती है। साधना का सही समय रात का होता है। इसे रात नौ बजे तक लगातार करना है। अब रंभा अप्सरा साधना करने का तरीका क्या है ये जानिए। साधना आरंभ करने से पहले आप नहा धोकर अच्छे साफ कपड़े पहनकर खुद को शुद्ध और पवित्र कर लें। इसके बाद पीले रंग के आसन पर बैठ जाएं, पूर्व दिशा की ओर मुंह कर लें। ध्यान रहे कि आप अपने पास फूलों की दो मालाएं ज़रूर रखें। आप अगरबत्तियां या घी के दीपक जलाएं। अपने सामने रखी स्टील की प्लेट को रखना बिल्कुल ना भूलें और आप गुलाब की पंखुड़ियाँ लेते हुए अपने दोनों हाथों को जोड़ें और एक मंत्र पढ़ें। मंत्र आराम से बोल रही हूँ, नोट कर लीजिएगा। ओ रामभे आगच्छ पूर्ण यौवन संस्तुते। मंत्र का जाप कर हर मंत्र के बाद आप कुछ पंखुड़ियाँ स्टील की प्लेट में डालें।
आपको कम से कम 108 बार इस मंत्र का जाप करना है। स्टील की थाली कुछ देर बाद पंखुड़ियों से भर जाएगी। आप इस पर अप्सरा माला रख दें। इसके बाद आप कपड़े को बिछाकर आप उसके ऊपर सौंदर्य गुटका, साफल्य मुद्रिका और यंत्र को स्थापित करें। अब आप उन पर पंचोपचार पूजन करें। आप सारी सामग्री पर इत्र छिड़कना बिल्कुल ना भूलें। अब आप गुलाबी रंग के चावलों के साथ यंत्र की पूजा करें और जो मंत्र मैं बोलने जा रही हूँ उसका जाप करें। ओम दिव्याय नमः, ओम वागिश्चराय नमः, ओम सौंदर्य प्रियाय नमः, ओम यौवन प्रियाय नमः, ओम सौभाग्यदाय नमः, ओम आरोग्य प्रदाय नमः, ओम प्राण प्रियाय नमः, ओम ऊर्ज शचलाय नमः, ओम दैवाप्रियाय नमः, ओम ऐश्वर्यप्रदाय नमः, ओम धंदाय धंदा रंभाय नमः। आप हर मंत्र के जाप के बाद कुछ चावलों को यंत्र पर ज़रूर डालते जाएं। इसके बाद आपको पंद्रह अप्सरा माला तक इस मंत्र को जपना है। ओम ह्रीं रम रंभे आगच्छ आज्ञाम पालाए मनोवांछित देही एंग ओम स्वाहा। अगर आपने नौ रात पूरी विधि विधान से रंभा साधना कर ली तो आपकी सुंदरता में बढ़ोतरी होगी ही होगी, लेकिन कोई गलती ना हो, आप जैसी हैं वैसी ही रहें, इसलिए गलती नहीं कीजिएगा। रंभा साधना कैसे करनी है ये तो आपने जान लिया, लेकिन रंभा साधना करने का फ़ायदा क्या है और आपको इस साधना के दौरान क्या सावधानी रखनी है वो बताना बाकी है। आगे बात करेंगे, अभी आगे बढ़ते हैं। अब आपको रंभा साधना से क्या फ़ायदा होगा और आपको इस साधना के दौरान क्या सावधानी रखनी है ये बताती हूँ। जो व्यक्ति रंभा अप्सरा साधना करता है उसे बहुत सौभाग्यशाली माना जाता है, क्योंकि इसको करने वाले को हर तरह का सुख शांति मिलती है, उसे हर क्षेत्र में सफलता मिलती है और वो शारीरिक और मानसिक रूप से मजबूत हो जाता है। इस साधना को पूर्ण करने वाले व्यक्ति के साथ रंभा पूरी ज़िंदगी उस व्यक्ति के साथ रहती हैं और हर कदम पर उसका साथ देती हैं। जिस तरह रंभा सबको अपनी तरफ आकर्षित करने की शक्ति रखती हैं, ठीक उसी तरह साधक में भी आकर्षक और सम्मोहन शक्ति आ जाती है। देखिए, साधक को बुढ़ापा नहीं आता और बीमारियां तो कोसों दूर चली जाती हैं। इस तरह साधक के जीवन में प्यार और खुशियां भर जाती हैं। सिर्फ यही नहीं, आपको रंभा साधना के दौरान क्या सावधानियां रखनी हैं ये भी ज़रूर जान लीजिए, क्योंकि कोई गलती नहीं करनी है ना। वैसे अप्सराएं शीघ्रता से कोई भी साधना पूरी नहीं होने देती, इसीलिए अगर साधना करते हुए आपके दिमाग में कहीं कोई अप्सरा दिखने लगे तो अपनी साधना को बिल्कुल भी ना रोकें और मंत्रों का जाप पूर्ण होने के बाद ही उनके पास जाएं। अगर साधना के दौरान आपको अप्सरा दिखती है तो अपनी भावनाओं को काबू रखें और साधना में समर्पित रहें। साधना के दौरान जो भी घटता है उसे किसी और को ना बताएं, अपने तक रखें। जब साधना खत्म हो जाए तो आप एक मुद्रिका को अपनी अनामिका वाली उंगली से धारण करें।
साथ ही बाकी के सामान को आप किसी बहते पानी के पास छोड़ दें। शो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले आपको आज का दूसरा महा उपाय बताती हूँ। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या रिश्ते की बात बार बार टूट जाती है? माता पिता कोशिश करें जिस कमरे में बैठकर शादी पक्की करने वाले हैं उस कमरे में कोई जूते चप्पल पहनकर ना आए। जूते चप्पल कमरे के बाहर बाईं तरफ यानी कि एंट्रेंस के लेफ्ट हैंड साइड पर उतार कर रख दें। अंदर आए, बात पक्की भी हो जाएगी और शादी भी नहीं टूटेगी। आज आपको एक खास उपाय बताने जा रही हूँ। जी हाँ, कच्चे लहसुन का उपाय। ये उपाय जो है करने से आपका बहुत बड़ा संकट दूर होगा। कच्चे लहसुन की एक कली को पर्स में रखने पर शरीर पर हावी हो रही नेगेटिविटी का असर खत्म हो जाता है। पर्स में कच्चा लहसुन रखने से आपका स्ट्रेस खत्म होता है, आपका मन शांत रहता है। अगर आप भी परेशान हैं या चिंता में रहते हैं तो लहसुन की एक कली को अपने पास ज़रूर रखें। आप हैरान करने वाले फ़ायदे देखने लगेंगे। लहसुन हमारे लिए बहुत भाग्यशाली होता है, जिसका सही से इस्तेमाल करने से धन की समस्याएं दूर हो जाती हैं। इसके लिए तकिए के नीचे शाम को सोते समय लहसुन की एक कली रखें, इसको रख कर सोएं और फिर देखें इसका चमत्कार। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने आपके माथे की बात की थी, जिसके बाद कई दर्शकों ने मुझसे अपने माथे पर सवाल किए। तो आइए आपको आपके माथे से जुड़ी काम की जानकारी दे देती हूँ। ये सब समुद्र शास्त्र में बताया गया है, आप भी जानिए क्या कहता है आपका माथा। जिन लोगों का माथा काफ़ी बड़ा होता है वो बहुत ही बुद्धिमान होते हैं। ऐसे लोग ज्ञानी होते हैं और कई तरह के सब्जेक्ट में ज्ञान जानकार भी होते हैं। जिनका माथा आगे की ओर निकला होता है, ऐसे बाहर निकला होता है, ऐसे लोग अक्सर लालच का शिकार हो जाते हैं। ये खूब पैसा चाहते हैं और अक्सर कमा भी लेते हैं। जिनका माथा चिकना और चमकीला होता है वो टैलेंटेड होते हैं। ऐसे लोग अपने टैलेंट के बल पर पैसा कमाते हैं। माथे पर मौजूद रेखाएं जिनकी गहरी और अटूट होती हैं वो लंबे समय तक जिंदा रहते हैं। ऐसे लोग गहरी सूझबूझ रखने वाले होते हैं। अब ज़रा तीसरे महा उपाय की तरफ बढ़ते हैं, उस बारे में बात करते हैं। आप मनचाहे साथी से अगर शादी करना चाहते हैं और नहीं हो रही है तो शुक्ल पक्ष के थर्सडे से शुरू करना है। भगवान विष्णु और लक्ष्मी माता की मूर्ति या फोटो के आगे डेली ओम लक्ष्मी नारायण नमः मंत्र का तीन माला का स्फटिक की माला से जाप करना है। इससे शुक्ल पक्ष के गुरुवार से ही शुरू करें। तीन महीने तक हर गुरुवार को मंदिर में प्रसाद चढ़ाएं और शादी के सफलता के लिए प्रार्थना करें, इच्छा पूरी होगी। आपको रंभा और मेनका जैसी अप्सरा बनाने वाली ब्यूटी टिप भी तो दिखाने का वक्त आ गया है, तो देर क्यों की जाए।
आज हम बात करेंगे एक ऐसे फेशियल के बारे में जो कि आप किसी भी स्किन के ऊपर किसी भी एज में ट्राई कर सकते हैं। तो जैसे इनका स्किन है and this is something called computerised. अगर आपको स्किन है, अब इनके स्किन के ऊपर इफ़ यू सी यहाँ पर जो पिगमेंटेशन है, you can see in the computer right here कि आपकी स्किन पे कहाँ कहाँ पे रेड पैचेस है, कहाँ कहाँ पे जो आपके बाल हैं वहाँ पे कहाँ पे ब्लीच हुई पड़ी है, कहाँ पे ब्लीच ड्यू है। Instead of seeing from your naked eyes, आप इसको proper systematically scientifically proven screen पे खुद देख सकते हैं। तो जिस तरह से अभी हमने बात करी कंप्यूटराइज स्किन एनालिसिस की, उसी के लिए this is called derma abrasion. Derma abrasion मतलब कि आपके स्किन पे जहाँ जहाँ पे प्रॉब्लम है वहाँ वहाँ पे जब हम इसको थोड़ा टाइम के लिए देते हैं तो यहाँ पर आपकी स्किन के डीप इनसाइड जो सेवन लेयर्स होती हैं, सातों की सातों लेयर्स एक्टिवेट हो जाती हैं। जिस तरह से पिंचिंग इफेक्ट होता है उसी तरह से this is micro derma abrasion, यानी आपकी स्किन को अंदर से ही एक्टिवेट कर रही है। आपका जो इलास्टिन लूज हो चुका है उसको ये अंदर से जगा रहा है, उसको टाइट कर रहा है, ताकि आपकी स्किन के ऊपर जो ये सॉफ्ट और जो कैपिलरीज फटी फटी दिख रही हैं तो ये सारे के सारे प्रिपेयर हो जाएं अपने नेक्स्ट ट्रीटमेंट के लिए। इनके स्किन के अंदर जो, जहाँ पे भी ये फ्रैकल्स हैं या इनके ओपन पोर्स हैं, now I am giving cold compression. Cold compression के अंदर भी this is cold hammer. Hammer मतलब कि ये इतना डीप तक जाकर आपकी स्किन के अंदर जो भी मेलानिन ज़्यादा बन रहा है या जिसकी वजह से आपकी स्किन के अंदर इस एरिया में पैच आ गया है, उसको बिल्कुल अंदर तक जाकर कूल डाउन कर देता है, हीट बनना रोक देता है और बहुत लंबे समय तक इसका इफेक्ट बना रहता है। अगर आपके आइज़ के नीचे डार्क सर्कल्स आ गए हैं, क्रोफीट आ गया है, फाइन लाइंस आ गई है, तो there is a technique which is highly miraculous. अगर आप देखते हैं ये सिर्फ आपके डार्क सर्कल्स के लिए, it's kind of dark circle remover, जो कि आपने सिर्फ तीन या चार सिटिंग्स लेनी है, उसके बाद ये आपकी आइज़ के नीचे से प्रॉपरली जो कहते हैं ना एज डिफाइंग कंपोनेंट होता है, दैट रियली बिकम्स एक्टिव. आपके इवन ऊपर आईब्रोज के ऊपर की लाइन है या कई बार आपके यहाँ से बैग ढीले हो जाते हैं, you can have this treatment in any area of your eye section. तो अगर आप रेडी हैं एक नए टाइप ऑफ फेस के लिए, एक नई काइंड ऑफ स्किन के लिए, go for computerised facials.
Ganesh उत्सव चल रहा है तो चलिए आपको गणेश पंडाल में गणपति जी के दर्शन करा देते हैं।
गणपति बप्पा के जयकारे लगाकर हम पहुंच चुके हैं खेतवाड़ी में। दर्शकों, जब बात होती है गणेश चतुर्थी की तो वो खेतवाड़ी के दृश्य को कैसे भूल सकता है। आप ठीक मेरे साथ में देख सकते हैं गणपति बप्पा की कितनी विशाल मूर्ति विराजमान है। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है क्यों खेतवाड़ी की गणपति इतनी प्रसिद्ध है, ये पर्व क्यों इतना प्रसिद्ध माना जाता है। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं खेतवाड़ी के खंबाटा लेन में और हमारे साथ मौजूद हैं पवन जी। पवन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
गणपति बाप्पा मोरिया। खेतवाड़ी में कुल चौबीस गणपति बैठते हैं, उसमें खंबाटा लेन का गणपति मूर्ति के हिसाब से काफ़ी प्रसिद्ध है।
पूरी खेतवाड़ी और बाहर से भी लोग इसे देखने के लिए आते हैं और देख के बहुत ही प्रसन्न होते हैं कि बहुत सुंदर मूर्ति है ये। इस बार हमने नागराज के ऊपर रथ बनाया है और रथ के ऊपर बप्पा को विराजमान किया है।
जैसा कि आप इस विशाल मूर्ति को देख सकते हैं, रथ के तौर पे आप देख सकते हैं नागराज जी को बनाया है और हाथ में इनके डोर देख सकते हैं, बप्पा के हाथ में एक डोर है। विशाल बप्पा यहाँ पर विराजमान है, अपना भव्य रूप में इनका देख आपको बता सकती हूँ और ये पंडाल इसी के लिए जाना जाता है।
आइए आज के चौथे महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या घर में कोई लगातार बीमार रहता है? बुधवार को मंदिर के बाहर बैठे हुए ज़रूरतमंद लोगों को साबुत बादाम देने चाहिए। इससे घर की बीमारियां दूर होने के योग बनते हैं। लेकिन डॉक्टर की सलाह और इलाज ज़रूर कराते रहें। साथ में ये सब करना चाहिए, सबसे ज़रूरी इलाज ही होता है। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। आपको पता है जब बहुत सारे लोग जो हैं वो उल्टे सोते हैं, जब आप उल्टे सोते हैं तो आपकी स्किन कभी यूं दबती है, कभी यूं दबती है, कभी यूं दबती है। वैसे ही आपके फेस पे रिंकल्स की फॉर्मेशन हो जाती है। अगर आप सीधा सोना शुरू करें तो आपका ब्लड सर्कुलेशन बेटर रहेगा और भी अच्छा रहेगा अगर आप लेफ्ट साइड करवट लेकर सोते हैं, जिससे राइट नॉस्ट्रल एक्टिव हो जाती है और रात भर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा काम करता है। इसलिए या तो लेफ्ट करवट लेके सोएं और चेहरे को थोड़ा आगे कर कर सोएं, ताकि चेहरा किसी तरीके से प्रेस नहीं होना चाहिए। जितनी प्रेसिंग फिक्स्ड रहेगी पूरी पूरी रात, उतने ही ज़्यादा चेहरे पर रिंकल्स रहेंगे। फेसबुक पर संगीता ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। बेसिकली संगीता का बेटा गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहा है, वो इसके उपाय जानना चाहती हैं। संगीता, रामचंद्र जी के माथे पर तिलक लगाएं और वो डिब्बी वापस घर ले आएं। फिर अपने बेटे के इस पार्ट पर डेली आपको लाल सिंदूर का तिलक लगाना है, इस पार्ट पर, इस पार्ट पर। और साथ साथ अपने बेटे को बोले मन लगाकर पढ़े, इससे उसका फोकस भी बढ़ेगा और ईश्वर ने चाहा तो ज़रूर जॉब मिलेगी। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, ज़रा आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें कल आप अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग सूर्य को जल ज़रूर चढ़ाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। वृषभ राशि के लोग, आप लोग शाम को घर में दिया ज़रूर जलाएं। लक साथ दे रहा है आपका 72%। मिथुन राशि के लोग, गरीब लोगों को कपड़े दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। कर्क राशि के लोग, कबूतरों को दाना ज़रूर डालिए। लक साथ दे रहा है आपका 66%। सिंह राशि के लोग, भाई की सेवा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%।
कन्या राशि के लोग, माँ से आशीर्वाद लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68 परसेंट। तुला राशि के लोग, गाय को रोटी जरूर खिलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 69 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, जरूरतमंद लोगों की सेवा कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। धनु राशि के लोग, पीपल के पेड़ पर पानी दीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। मकर राशि के लोग, मीठे भोजन का दान करें। लक साथ दे रहा है आपका 75 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, श्री सूक्त का पाठ जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। मीन राशि के लोग, पीपल के पेड़ में धागा लपेटिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 80 परसेंट। आइए अब आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या आप जो चाहते हैं वो मनचाही खुशी आपको नहीं मिलती है? ऐसे में मनचाही खुशी अगर नहीं मिलती है, हल्दी की सात साबुत गांठें, सात गुड़ की डलियाँ, एक रुपए का सिक्का किसी पीले कपड़े में थर्सडे को बांधकर पुल के नीचे छोड़ दीजिए। फेंकते समय या रखते समय अपनी कामना बोलिए, इच्छा पूर्ण होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। कल है बुधवार और होगी गणेश उत्सव की बात। जी हाँ, बुधवार हो और गणपति जी का उत्सव चल रहा हो, उनकी बात ना हो ये कैसे हो सकता है। इसलिए कल हम स्पेशल गणपति जी पर बात करेंगे। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.